जहां विरोधियों को गद्दार मानने का भाव है, वहां लोकतंत्र खत्म और तानाशाह का उदय होता है। यह कहना था देश के पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी का। अब इन्हीं लाइनों को लेकर Congress BJP पर हमलावर हो रही है। दरअसल Congress नेता शशि थरूर ने एक अखबार की कटिंग ट्वीट की है, जिस पर स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की एक तस्वीर छपी है। इस पर ठीक ऐसी ही लाइनें लिखी हैं। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा तो कुछ नहीं, लेकिन इस अखबार की कटिंग पर लिखे वाजपेयी के शब्दों से ही मोदी सरकार को घेरने की कोशिश है। गौरतलब है कि राहुल गांधी की संसद सदस्यता खत्म होने के बाद से ही Congress BJP पर हमलावर है। Congress किसी भी सत्ता पक्ष को निशाना बनाने का मौका नहीं चूक रही। उसी कड़ी में थरूर ने यह ट्वीट कर BJP को आईना दिखाने की कोशिश की है। इस ट्वीट के जरिए उन्होंने ये बताने की कोशिश की है कि मौजूदा दौर में लोकतंत्र खतरे में है और तानाशाही का उदय हो रहा है। यानी सीधे तौर पर बिना नाम लिए उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी को तानाशाह बताने की कोशिश की है। वहीं इंदौर में आयोजित हुए एक कार्यक्रम में भी शशि थरूर ने BJP को निशाने पर लिया और कहा कि संविधान खतरे में है और BJP अब इसे खत्म करने की तैयारी कर रही है। थरूर ने कहा कि राष्ट्रपति तो कहीं दिखाई ही नहीं देती। BJP ने आज उनका कद इतना कम कर दिया है कि जहां राष्ट्रपति को होना चाहिए वहां भी पीएम मोदी ही नजर आते हैं।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.